आज हम बात करने वाले हैं, अगर आपके फ़ोन की Gallery Mein Photo वीडियो शो नहीं हो रहे हैं तो ये प्रॉब्लम कैसे ठीक करें। तो यहाँ पर इस प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए आप अपने फ़ोन में सेटिंग्स को ओपन करिए। सेटिंग्स ओपन करने के बाद नीचे स्क्रॉल करिए। नीचे आकर आपको मिलेगा ऐप्स, ऐप्स पे क्लिक करिए। ऐप्स पर क्लिक करने के बाद आएगा मैनेज ऐप्स या फिर ऐप मैनेजमेंट या फिर ऐप मैनेजर, तो इस पर क्लिक करिए। इस पर क्लिक करके आपके फ़ोन के सारे ऐप आ चुके हैं। अब नीचे स्क्रॉल करिए और नीचे आकर आपको मिलेगा गैलरी। तो आपके फ़ोन में फ़ोटोज़ या फिर एल्बम के नाम से हो सकता है, वो आपको पता होगा। तो गैलरी या फिर फ़ोटोज़ एल्बम पे क्लिक करिए। क्लिक करके नीचे फोर्स स्टॉप करिए, ओके करिए। ऊपर स्टोरेज या फिर स्टोरेज यूसेज पे क्लिक करिए, क्लियर कैच पे क्लिक करके ओके करिए और बैक आइए। और बैक आकर आपको नीचे मिलेगा ऐप परमिशन, इस पर आप क्लिक करिए। इस पर क्लिक करने के बाद आपको not allowed में एक परमिशन मिलेगी फाइल्स एंड मीडिया की। आपके फ़ोन में स्टोरेज के नाम से हो सकती है, तो इस पर क्लिक करिए। Allow access to media only, इसे सेलेक्ट करिए और बैक आइए। तो स्टोरेज या फिर फाइल्स एंड मीडिया की परमिशन ऑन करने के बाद अब बैक आइए, फिर से बैक आइए। अब अपने फ़ोन को रीस्टार्ट करिए और चेक करिए Gallery Mein Photo वीडियो शो होना शुरू हो जाएंगे। बट अगर प्रॉब्लम ठीक नहीं होगी तो ऊपर राइट साइड में मैनेज ऐप्स पे क्लिक करके ऊपर राइट साइड में तीन डॉट पे क्लिक करिए। यहाँ पर आएगा रीसेट ऐप प्रेफरेंसेस, इस पे क्लिक करिए और नीचे आएगा रीसेट ऐप्स और रीसेट ऐप्स पे क्लिक करिए। ये करने से कोई आपका डेटा, फ़ोटो, वीडियो कुछ डिलीट नहीं होता है। तो इस पे क्लिक करके इस प्रोसेस को कर लीजिए। हमने पहले से कर लिया है तो इसे कैंसिल करेंगे। उसके बाद ऊपर राइट साइड में फिर से तीन डॉट पे क्लिक करिए। अब डिफ़ॉल्ट ऐप्स पे क्लिक करिए। नीचे आएगा गैलरी, गैलरी पर क्लिक करके आपको मिलेगा गैलरी, तो गैलरी पे क्लिक करके इसे सेलेक्ट करिए और अब चेक करिए गैलरी को ओपन करके। तो अब हमारे फ़ोटो वीडियो शो हो रहे हैं, देख सकते हैं। तो इस तरीके से आप इस प्रॉब्लम को ठीक करें। अगर ये वीडियो पसंद आई तो हमारी वीडियो को लाइक ज़रूर करें।